भारती अर्थवेवस्ता मंदी के दौर से गुजर रही है जाहिर है कि राजधानी पर भी इसका असर पड़ रहा है और मुख्यमंत्री की चंता भी बढ़ गई है CTI यानी Chamber of Trade and Industries के सम्मान समारों में पहुँचे मुख्यमंत्री ने कारोबारियों की बिगड़ी हालत पर चिंता जाहिर की मुख्यमंत्री ने कहा कि हालात खराब हैं और अगर यही हाल रहा तो आने वाले वक्त में डिल्ली में लागू की गई मुफ्त योजनाओं पर असर पड़ सकता है अपनी अर्थविवस्था की स्थिती है अभी बहुत जादा मंदे का दोर है मैं आज भी बहुत सारे वेपारी सुबह से शाम तक मिरसे मिलने के लिए आये थे उनसे भी मैं बात कर रहा था वो कह रहे थे 30%, 20%, 40% दंदा डाउन हो गया तो मैं उमीद करता हूँ कि जल्दी अर्थविवस्था सुधरेगी ताकि आप लोगों का बिजनस इंप्रूव होगा अभी आते टाइम मैं रास्ते में गाड़ी में सतिंदर जेहन जी से भी यही बात कर रहा था मैंने का रहे यह जल्दी वे अर्थविवस्था नहीं सुधरी तो अपना टैक्स भी नहीं आएगा अगली साल और हमने इतनी सारी अभी अनॉंस्मेंट्स भी करी हैं तो वो टैक्स नहीं आएगा तो कैसे यह पूरी होगी मुक्यमंत्री ने आश्वासन दिया कि मंदी के इस दौर में दिल्ली सरकार दिल्ली को राहत देने की पूरी कोशिश कर रही है दिल्ली के अंदर तो कम से कम महिंगाई का जमाना बहुत जादा है बिजनस चलनी रहे तंखाएं बढ़नी रही खर्चे बढ़ते जा रहे हैं ऐसे में सरकार ने कई सारे सुविधाएं तो जनता को दी हैं तो दिल्ली के लोगों को थोड़ा सा पिंच कम हो रहा है जैसे बिजली 200 उनिट तक माफ कर दी, पानी भी माफ कर दिया, पानी के पुराने बिल माफ कर दिये, अब महिलाओं के लिए बस भी फ्री हो जाएगी और खूब बड़े स्तरके उपर दिल्ली का इंफरस्रक्टर भी सुधर रहा है केजरिवाल ने केंद्र सरकार से मंदी से निपटने के लिए सक्त कदम उठाने की अपील की उन्होंने एक बार फिर दोहराया की, दिल्ली सरकार मंदी से निपटने में केंद्र को पूरा सहयोग देगी मंदी बर्मुखी मंत्री की चिंता विपक्ष के लिए मुद्दा बन गई है मनुस्तिवारी ने केजरिवाल सरकार की मंशा पर ही सवाल खड़ा कर दिया अब अरविन केजरिवाल जी को ये जवाब देना चाहिए कि आपका हर साल 10-11,000 करोड रुप्या लैप्स हो रहा है तो जिस प्रदेश का दस हजार करोड से ज़्यादा लैप्स हो रहा है उसको कौन से टैक्स की चिंता है ये दिली की जंता को बताएं अरविन केजरिवाल जी और पूरे पांच साल में आपने ग्रीन टैक्स का एक पैसा भी यूज होते हुए नहीं देखा ये आपको भी जानकाली है कि जो ग्रीन से स्टैक्स आता है दो हज़ार करोड रुपिया हो गया है उसका तो आपके पास खर्च करने का एक का आपने उपाय नहीं चलाया मुखी मंत्री ने आश्वासन दिया है कि मंदी के इस दौर में दिली वालों को रहाद देने के लिए वो पूरी कोशिश करेंगे हाला कि वेपक्ष लगातार दिली सरकार की कोशिशों को चुनावी ताम जहाम बता कर नकारने में जोटा है